फ्रेंड्स, आज हम दो तरीके से बनाएंगे besan aur sooji ke danedar laddu। इसमें हम एक लड्डू हैं जो वो बिना चीनी के बनाएंगे, sugar free laddu बनाने वाले हैं, और दूसरे लड्डू हैं जो हम वो बूरा के साथ बनाने वाले हैं। तो I hope आपको आज की ये रेसिपीज़ अच्छी लगेंगी।
और आज ये जो लड्डू हम बनाने जा रहे हैं, इनकी खासियत ये है कि इनको हम बिना चीनी के बनाने वाले हैं, तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपने एक कप या कटोरी सेट कर लेना। तो एक कटोरी हमने इसके लिए लिया besan और सेम कटोरी से आधे कटोरी हमने ले लेनी है सूजी यानी रवा। और जो आपने इसके लिए besan लेना ना, थोड़ा सा मोटे वाला besan लेना है, उस besan से लड्डू हैं जो बहुत ही अच्छे बनकर तैयार होते हैं। तो अभी हम गैस के कम फ्लेम पे इसको चार से पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रोस्ट कर लेंगे। कोई घी वगैरह हम इसमें ऐड नहीं करेंगे, बस ऐसे ही आपने इसको लगातार चलाते हुए चार से पाँच मिनट के लिए रोस्ट कर लेना, भून लेना इसको अच्छी तरह से। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपने गैस का फ्लेम है जो बिल्कुल कम रखना है। गैस के कम फ्लेम पे जब हम besan को रोस्ट करते हैं ना, तो बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है। और आपने जो गैस का फ्लेम है वो बिल्कुल भी हाई नहीं करना, नहीं तो एकदम से besan है जो वो जल जाएगा और लड्डुओं का टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। तो अभी देखिए मुझे पाँच से छः मिनट के करीब इसको भूनते हुए हो गए हैं। अब हम इसमें घी ऐड करेंगे। तो जिस कटोरी से हमने besan लिया था ना, सेम कटोरी से आधी कटोरी हमने लिया है मेल्टेड देसी घी। तो घी को ना आप जब भी नाप लेते हो पहले उसको थोड़ा गर्म करके आ, उसके बाद ही उसकी मेजरमेंट लेनी है। तो आप इसमें है जो हमने आधी कटोरी देसी घी लिया है, अभी दो चम्मच के करीब मैंने घी बचा ली है। अगर लगेगा तो हम बाकी का घी भी इसमें ऐड करेंगे। तो अभी गैस के कम फ्लेम पे ही हम इसको ऐसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो अभी हम इसमें है जो एक चम्मच घी और ऐड कर देते हैं और एक चम्मच घी है जो वो बच गया है। तो अभी हम इसको besan को ऐसे ही थोड़ी देर के लिए भून कर देखेंगे, अगर लगेगा तो ही हम घी ऐड करेंगे, नहीं तो हम वो वाला घी इसमें नहीं डालेंगे। और जैसे जैसे आप besan को भूनते जाओगे ना, वैसे वैसे इसका जो टेक्सचर है वो भी चेंज होता जाएगा। Besan है जो घी छोड़ना स्टार्ट कर देगा। अभी देखिए ये हमें थोड़ा सूखा सा लग रहा है ना, अब देखिए अब पाँच छः मिनट के करीब और हो गए हैं और ये देखिए besan ने जो घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। तो सबसे इजी वे होता है इस चीज़ का पता करना कि besan रोस्ट हुआ या नहीं। जैसे जैसे बेस, besan है जो वो रोस्ट होता जाता है वो घी छोड़ता जाता है। तो अभी ये देखिए इसका टेक्सचर बिल्कुल ही चेंज हो चुका है। और अब देखिए अब मुझे है जो बारह से पंद्रह मिनट के करीब हो गए हैं और इसका टेक्सचर बिल्कुल ही चेंज हो गया है। हाँ, besan को रोस्ट होने में ना थोड़ा टाइम लगता है, गैस के कम फ्लेम पे हम जब भूनते हैं इसको, लेकिन जो इसका टेस्ट बाद में आता बहुत ही अच्छा आता है। तो इस स्टेज पे आपने ना ऐसे एक चम्मच के करीब हाथों में रख लेना पानी और ऐसे उसके छींटे लगा देने हैं। इसके बाद इसको देखिए कितने बबल्स आ गए ना इसमें, और besan है जो थोड़ा फूल भी गया और इसमें है जो दाने बनने स्टार्ट हो गए हैं। तो आपने इसको एक मिनट के लिए ऐसे ही पकाना है जब तक ये बबल्स ख़त्म नहीं हो जाते। अब देखिए इसका टेक्सचर।
ये ना मैं इसी चीज़ के लिए दिखा रही हूँ कि आपको पता चलता जाएगा कि जैसे जैसे बेसन रोस्ट होता है इसका टेक्सचर है जो चेंज होता जाता है। अब हम इसमें थोड़े से डाल रहे हैं ड्राई फ्रूट्स, जिसमें मैंने पाँच सात बादाम और पाँच सात थे जो पिस्ता लिए थे, और एक चम्मच हमने लिया मेलन सीड्स। इसको भी साथ में बस एक दो मिनट के लिए हम रोस्ट कर लेते हैं। आप चाहें तो जो ड्राई फ्रूट्स हैं ना, इनको पहले घी में रोस्ट करके भी इसमें डाल सकते हैं। तो अभी हम इसको ऐसे ही बस एक दो मिनट के लिए चला लेंगे। और बेसन देखिए अच्छी तरह से जो भुन चुके हैं, इसने पूरी तरह से ये देखिए घी छोड़ दिया और बहुत ही लिक्विड सी फॉर्म में आ गया ये। पहले बिल्कुल सूखा सूखा लग रहा था, आप देखिए ये बिल्कुल है जो अच्छी तरह से भुन चुका है। तो अभी हम गैस का फ्लेम है जो बंद कर देते हैं। इसके बाद भी हम इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही चला लेंगे। कढ़ाई काफ़ी गर्म होती है। तो ये मैंने इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया और अभी हम इसको ठंडा होने देंगे। आपने एक चीज़ का ध्यान रखना, जब भी besan ke laddu बनाते हैं उसमें चाहे चीनी मिला रहे हैं या जैसे हम इसमें अब गुड़ पाउडर ऐड करेंगे वो करना है, तो आपने गर्म में बिल्कुल ऐड नहीं करना, इसको पहले ठंडा होने देना थोड़ा। और जब लगे कि आप इसको हाथों से टच कर सकते हो, बस उतना का गर्म रह जाए, तब आपने इसमें है जो चीनी या गुड़ पाउडर ऐड करना है। तो अभी ये देखिए एक चुटकी के करीब मैंने इसमें जो हरी इलायची का पाउडर डाल दिया था। और ये हमने सेम कटोरी से आधा कटोरी लिया गुड़ पाउडर यानी गुड़ की शक्कर, ये हम इसमें मिला रहे हैं। चीनी से हम ये वाले लड्डू नहीं बना रहे। तो अभी हम इसको हाथों से अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो आपने इसको है जो हाथों से अच्छी तरह से मिला देना है। हाँ, मैंने इसमें जो आधी कटोरी शक्कर डाली है, आप चाहें तो इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी हम इसके लड्डू बनाएंगे, तो जितने भी साइज़ के लड्डू आपने बनाने हैं, छोटे या बड़े आप बना सकते हैं। तो अभी हम इसका एक लड्डू है जो बाइंड करके देखते हैं। तो ये देखिए लड्डू है जो बहुत ही ईजिली बन गए हैं। तो इसी तरह से हम बाकी सारे जो लड्डू हैं वो भी तैयार कर लेंगे। ये अभी मैं एक तोड़ कर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट ये लड्डू बनकर तैयार होते हैं। जिन लोगों को चीनी खाना पसंद नहीं है वो इसमें गुड़ पाउडर से ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
सबसे पहले चाहिए बेसन।
जल्दी तो आपने एक काम करना है, इसके लिए जो भी मेज़रमेंट लेनी है उसके लिए कप या कटोरी पहले सेट कर लीजिएगा। और एक कटोरी हमने इसके लिए ले लिया बेसन, सेम कटोरी से हम आधी कटोरी इसके लिए लेंगे सूजी। तो आपने जो भी कप या कटोरी सेट करना है सारा नाप उसी से लेना है। और आधी कटोरी मैंने ली है देसी खांड। ये वाली जो खांड है इजीली मिल जाती है और लड्डू वगैरह बनाने में, पंजीरी हम बनाते हैं उनमें ये यूज़ होती है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह पे चीनी को पीस कर भी इसमें डाल सकते हैं। आधी कटोरी हमने लेना है मेल्टेड घी। घी को पहले गर्म कर लीजिएगा, उसके बाद उसका नाप लीजिएगा। तो आधी कटोरी हमने इसमें घी की लेनी है। इसके लिए कोई भी भारी तले वाली कढ़ाई या पैन ले लीजिए और उसमें हम घी डाल देंगे। जैसे ही घी हल्का गर्म हो जाता है तो हम इसमें बेसन और सूजी डाल देंगे। अब आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, बेसन और सूजी जो हमने रोस्ट करनी है, भूननी है, वो गैस के बिल्कुल लो फ्लेम पे भूननी है।
गैस का फ्लेम हम पूरे प्रोसेस में लो रखेंगे। तो ये देखिए, पहले हम इसमें जो घी में अच्छी तरह से इसको सूजी और बेसन को मिला देंगे और लगातार आपने चलाते रहना है। शुरू में ये जो बेसन का मिक्सचर है काफ़ी, ये देखिए ड्राई सा लग रहा है, सूखा सूखा लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे ये अच्छी तरह से भुनता जाएगा, घी छोड़ना स्टार्ट कर देगा ये और घी इसमें से जो रिलीज़ होना शुरू हो जाएगा तो ये जो हमारा बेसन का मिक्सचर है ये भी ऐसे सूखा नहीं रहेगा। तो अभी हमने इसको ऐसे लगातार चलाते रहना है। ये देखिए छः सात मिनट के करीब हो गया मुझे इसको भूनते हुए और इसने घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। अभी हम इसको है जो पाँच छः मिनट के लिए और भूनेंगे। आ, बेसन और सूजी के ये जो हम लड्डुओं के लिए मिक्सचर बना रहे हैं इसको भूनने में हमें है जो दस बारह मिनट के करीब लग जाते हैं। ये देखिए अभी मुझे है जो दस मिनट के करीब हो चुके हैं और इसने घी बिल्कुल छोड़ दिया है। गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे तो बेसन अच्छी तरह से भुनेगा। गैस का फ्लेम अगर आपने तेज कर दिया तो बेसन है जो जल जाएगा और लड्डुओं का टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखना। और ये देखिए बेसन है जो बिल्कुल भून चुका है, इसने कढ़ाई को भी छोड़ दिया, घी इसमें से रिलीज़ हो चुका है, घी इसने छोड़ दिया है। तो गैस का फ्लेम हम कर देते हैं बंद। फ्लेम बंद करने के बाद भी आपने इसको एक दो मिनट ऐसे चलाते रहना है। कढ़ाई गर्म होती है ना जिसमें भी हम बनाएंगे तो आपने एक दो मिनट के लिए उसमें चलाते रहना है। उसके बाद मैंने इसको एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया और थोड़ा ठंडा कर लिया। अब हम इसमें मिलाएंगे खांड या चीनी, जो भी आपने इसमें यूज़ करना है। और एक चीज़ का ध्यान रखना, चीनी आपने तब मिलानी है जब ये मिक्सचर ठंडा हो जाएगा। गर्म मिक्सचर में चीनी बिल्कुल नहीं मिलानी, अदरवाइज़ ये मिक्सचर है बिल्कुल है वाटरी सा हो जाएगा, चीनी इसमें मेल्ट हो जाएगी। जब ये हल्का सा गर्म रह जाता है ना, टच होने लग जाता है हाथ से, तब आपने इसमें चीनी मिलानी है। अभी हम इसके देखिए बनाएंगे लड्डू, जितने भी साइज़ के आपने बनाने हैं। तो ये हमने एक है जो बेसन का लड्डू बना लिया है, इसी तरह से हम बाकी सारे लड्डू भी है जो बना लेंगे। और मैं अभी आपको एक तोड़ कर दिखाती हूँ, ये देखिए।
I hope आपको आज की ये दोनों लड्डू की जो रेसिपी अच्छी लगी होंगी। तो जल्दी ही हम लोग मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, have a nice day friends.